Hello everyone, this is Renu Agarwal here. Welcome to Aggarwal Classes. I hope आप लोगों ने narration के जो है पार्ट टू देख लिए होंगे। दो पार्ट हमने डाले हैं, ये पार्ट थ्री है, बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है पार्ट थ्री। इसमें हम vocative वर्ड्स के बारे में बात करेंगे कि narration में कुछ vocative वर्ड यानी कि एड्रेसिंग वर्ड यूज़ किए जाते हैं, तब हम उन्हें कैसे चेंज करेंगे। पार्ट वन में हमने बात की थी टाइप्स ऑफ सेंटेंसेस, जो कि इन्वर्टेड कॉमास के अंदर टाइप ऑफ जो सेंटेंस है उनका बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले होता है। इसमें टू में हमने ऑल इम्पोर्टेंट कॉन्सेप्ट्स की बात की थी, जो भी रूल चेंजेस हैं प्रोनाउन के या फिर टेंस के जितने भी हैं एडवर्ब के। और पार्ट थ्री में आज हम vocative वर्ड्स की बात करने वाले हैं। vocative वर्ड जैसे कि एक एग्जांपल से आप इसे समझिएगा। कॉन्सेप्ट वन है the father said. अब देखो यहाँ पे क्या होता है, ये हमारा रिपोर्टिंग वर्ब होती है और ये हमारी रिपोर्टिंग स्पीच रहती है, है ना। अब ये इन्वर्टेड कॉमा के अंदर वाला जो भी पार्ट है वो क्या है, reported speech, ठीक है। आप यहाँ पे देखोगे कि फादर किससे कह रहे हैं, एक यहाँ पे क्या होता है स्पीकर होता है, एक यहाँ पे लिसनर होता है। स्पीकर जो होता है वो सब्जेक्ट है और लिसनर जो होता है वो ऑब्जेक्ट है। ऑब्जेक्ट यहाँ पे गिवन यहाँ नहीं है, यहाँ अगर आप देखोगे रिपोर्टिंग वर्ब में गिवन नहीं है, बट यहाँ पे फादर किससे कह रहे हैं, Sarla you have become lazy. Sarla के लिए you word भी यूज किया, अगर वो चाहते तो वो ऐसे भी यूज कर सकते थे कि father said you have become lazy, तब हमें नहीं पता लगता ना कि किसके लिए यूज हुए हैं, बट उन्होंने एक vocative वर्ड यहाँ में एड्रेस करके कोई वर्ड यूज किया है, वो है सरला, ठीक है। अब यहाँ आप समझ पा रहे हैं कि फादर ने कहा किससे, सरला से, लेकिन ये इन्वर्टेड कॉमा के अंदर है, तो अब हमें यहाँ पे डरने की जरूरत नहीं है। हम क्या करेंगे, हम इसको सेट टू सरला मान लेंगे। अब ये क्या हो गया, ये अब इसका ऑब्जेक्ट हो गया, ठीक है। अब इस यही सेंटेंस सेम ऐसे भी तो आ सकता था, the father said you have become lazy Sarla, ये यहाँ पे भी आ सकता था, बाद में भी तो सरला वो बोल सकते थे, तब भी वही सेम रहता कि इसको हम यहाँ पे क्या मान लेते, इसका ऑब्जेक्ट मान लेते। अब यहाँ पे यू किसके लिए आया है, you second person है। देखिए हम प्रीवियस video में ये तो समझ ही चुके हैं एस ओ एन रूल के अकॉर्डिंग भी, और साथ ही साथ तब भी अगर you given हो, सेकंड यहाँ पे गिवन हो, ऑब्जेक्ट यहाँ गिवन नहीं हो, तो यू कैसे चेंज होगा। इसीलिए मैं बोल रही हूँ कि आपको वो प्रीवियस video भी जरूर देखनी चाहिए। फर्स्ट सेकंड थर्ड, यानी कि फर्स्ट पर्सन अगर गिवन है सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग, सेकंड है ऑब्जेक्ट के अकॉर्डिंग, थर्ड है नो चेंज। लेकिन अगर ऑब्जेक्ट नहीं गिवन है तो कैसे चेंज होगा, अगर हमारे पास फर्स्ट पर्सन we given है तो क्या वो ऑलवेज चेंज होगा, इन सब के बारे में हमने प्रीवियस में बात की थी। तो यहाँ पे ये यू है वो सरला के लिए है, सरला क्या है, शी है, है ना, लड़की है, उसी के अकॉर्डिंग हमें यहाँ पे फिल करना है। Have have change होगा यहाँ क्योंकि पास्ट है, तो पहले तो सेट टू को टोल्ड में बदल दीजिए। सेट टू किस में जाएगा, टोल्ड में जाएगा। देखो मैंने यहाँ पे जो जो चेंज हो सकते हैं वो कर रही हूँ।
दैट जाएगा क्योंकि ये असर्टिव सेंटेंस है। अब मैंने यहाँ पे दैट लगाया है और मैंने ये भी बोला है कि क्या है, ये असर्टिव सेंटेंस है। असर्टिव सेंटेंस है तभी हमने यहाँ पे दैट लगाया है, तो आपको पता होना चाहिए असर्टिव सेंटेंस होता क्या है। यहाँ सब्जेक्ट, फिर यहाँ पे हेल्पिंग वर्ब और मेन वर्ब या फिर सिर्फ मेन वर्ब, ठीक है, सब्जेक्ट से शुरू होने वाले। हैव है तो हैड में जाएगा, यू है तो सरला के अकॉर्डिंग चेंज करेंगे, सेकंड पर्सन ऑब्जेक्ट के अकॉर्डिंग तो शी हो जाएगा, ठीक है। और हैड बिकम जो है देखिए फर्स्ट पर्सन we one भी है और we three भी है, we to इसकी बिकेम हो जाती है, ठीक है। तो अब हमारा ये क्या बन जाएगा अच्छे से समझिए, इसको मैं आपको दिखा देती हूँ। ये रिपोर्टिंग वर्ब है, ये reported speech है, और यहाँ पे फादर टोल्ड, ऑब्जेक्ट क्या था सरला, दैट लगाया था हमने, यू को चेंज किया था सरला के अकॉर्डिंग, she हो गया। हैव को चेंज किया था हैड में, और थर्ड फॉर्म ऑलरेडी have के साथ गिवन ही होती है, वही हमने रखी थी, और ये हमारा चेंज हो गया। I hope ये आपको क्लियर हुआ है कि ये vocative वर्ड है। अब कंसेप्ट नंबर टू में देखते हैं। अब यहाँ पे क्या है, I said father, यहाँ पे कॉमा आ जाएगा, समवन is calling you. जब हमारे पास कोई ब्लड रिलेशन में हो या फिर आ, कोई अदर रिलेशन हो भी हो सकती है, रिलेशनशिप भी हो सकती है। ब्लड रिलेशन में जैसे ब्रदर, सिस्टर, फादर, मदर, इस तरह से हो सकता है। और अगर मान लीजिए अदर की बात हो तो अंकल हो सकता है, आंट हो सकता है, किसी भी तरह का हो सकता है, ठीक है। तब हम इसे कैसे चेंज करेंगे, तो बात वही है इसमें भी कि I said to father, ठीक है, I said to father. अब समवन यहाँ पे इसका थर्ड पर्सन है, थर्ड पर्सन तो नो चेंज हो जाएगा। सैड है तो टोल्ड में चेंज हो जाएगा, ठीक है। सैड किसमें जाएगा, टोल्ड में। असर्टिव सेंटेंस है, दैट में जाएगा कनेक्टर हमारा। फादर, फादर रहे, फादर को यहाँ हमने सेड टू टोल्ड फादर कर दिया है ना। I told father that someone, someone में रहेगा, is change हो जाएगा वॉज में। अब एक हमारे पास क्या गिवन है, यू, और यू क्या है यहाँ पे वर्ब के बाद आ रहा है, ये ऑब्जेक्टिव केस है। इसे चेंज करना है तो किसके अकॉर्डिंग चेंज करेंगे, फादर के अकॉर्डिंग, क्योंकि अब हमारा ऑब्जेक्ट क्या है, ऑब्जेक्ट तो फादर है। फादर के अकॉर्डिंग फादर क्या है, ही है, ठीक है। ही का ऑब्जेक्टिव केस क्या होता है, हिम होता है। बस ऐसे करके देख लीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। एक तो ये हो गया। इसके अलावा एक चीज हमें क्या करना है, जब हमारी ये ब्लड रिलेशन रहते हैं, जैसे मैंने I said to father नहीं करेंगे, इसमें हम पॉजिटिव जो डिटर्मिनर है वो यूज करेंगे। तो देखो आई है तो आई के हिसाब से ये हो जाएगा my father, I said to my father, यानी I told my father.
ठीक है। अगर यहाँ पे ही होता तो उसके अकॉर्डिंग his father, she होता हर फादर, उसी के अकॉर्डिंग हम इसे चेंज कर लेते हैं, ठीक है। तो अब हमारा क्या क्या चेंज हो गया देखिए, I told, आई था तो my father, मैंने मेरे पिताजी से, यानी अपने, यहाँ पे अपने वर्ड है ये, अपने के लिए हम क्या यूज करते हैं, आई यूज कर रहा है तो my father यानी मैंने अपने फादर से बोला कि that someone का समवन रहा, इसको हमने वॉज में चेंज किया, कॉलिंग किसे बुला रहे हैं, फादर को, फादर क्या है तो कॉलिंग हिम, ठीक है, उसके अकॉर्डिंग हमने इसे चेंज किया, ठीक है। वीडियो बहुत छोटी सी है लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट है, अच्छे से देखिएगा, इस तरह के सेंटेंसेस एग्जाम में आते रहते हैं। अब इस तरह के सेंटेंस में देखो, पहले वाले सेंटेंस में हमने देखा कि यहाँ कोई ऑब्जेक्ट गिवन नहीं था, ठीक है, और यहाँ पे उसी लिसनर को ही, यानी कि वो जो प्रीवियस स्लाइड में देखा था ना, तो ये हमारा यही लिसनर भी है, ठीक है, यही हमारा लिसनर भी है यहाँ पे, लेकिन इसमें हमारा लिसनर कोई और है, लिसनर ये है, मी है, जेंटलमैन उसको ही एड्रेस करके बोला है, ठीक है, है तो यही, बट उसको जेंटलमैन कह के बोला है। तो अब ये डिफरेंट हो गया है, इसको हमें as it is said to gentleman नहीं कहना है, सेड टू मी तो ऑलरेडी गिवन है। The stranger said to me gentleman I have lost my way, उसने कहा कि जेंटलमैन मैं अपना रास्ता भूल गया हूँ या मैंने, मैंने अपना रास्ता खो दिया है, बातें की है। तो हमें इसे चेंज कैसे करना है, इसके भी हमारे पास दो तरीके हैं। कैसे, एक तो हम इसको कर सकते हैं सीधा यहाँ से शुरू कि एड्रेसिंग और ऑब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट यहाँ पे क्या है, मी है, अभी तो मी है, कुछ भी हो सकता है, ठीक है, जो भी ऑब्जेक्ट यहाँ पे गिवन होगा वो ऑब्जेक्ट लेना है, और एक वर्ड यूज करना है एज भी, ऐसा कहकर, क्या कहकर, टर्म्स ऑफ एड्रेस जेंटलमैन, तो यहाँ पे जेंटलमैन आ जाएगा। Addressing me as gentleman the stranger said, क्या किया हमने, addressing me as gentleman the stranger said that, ठीक है, दैट से हमने कनेक्ट कर दिया। अब हमारे पास रिमेनिंग पार्ट क्या है, assertive sentence as it is change कर देना है कि ये फर्स्ट पर्सन है, फर्स्ट पर्सन हमारा इसके अकॉर्डिंग चेंज होगा, तो ये हो जाएगा ही, ठीक है, have change हो जाएगा हैड में, थर्ड फॉर्म लॉस्ट है, माई चेंज हो जाएगा फिर स्ट्रेंजर के अकॉर्डिंग, तो ही यहाँ पे जैसे था आई के अकॉर्डिंग माई, ही के अकॉर्डिंग his, ठीक है, ये हमारे चेंजेस हो गए। बीच में अब हमारा क्या रहेगा sentence, addressing me as gentleman the stranger said that, that हमने कनेक्टर लगाना है क्योंकि ये हमारा सेंटेंस तो असर्टिव है, he has lost his way. I hope clear है आपको। उसी सेंटेंस को दूसरे तरीके से कैसे बनाया जा सकता है, देखिए यहाँ पे अब हम क्या करेंगे, सब्जेक्ट को पहले ले आएंगे, यानी ये हमारा सब्जेक्ट था तो ये सब्जेक्ट हो जाएगा, तो यहाँ क्या आ गया, the stranger आ गया, ठीक है, यहाँ पे क्या आ गया, the stranger.
Addressed, the stranger addressed, object क्या है? Me. The stranger addressed me as gentleman, as gentleman and said, और कहा, फिर वही आ जाएगा सेम, ठीक है, जैसा हमने प्रीवियस में चेंज किया था। क्या किया हमने? सब्जेक्ट लगाया, the stranger addressed me as gentleman and said, उसने मुझे जेंटलमैन कहा और कहा कि he had lost his way. बाकी चेंजेस सेम है जैसे हमने प्रीवियस में किया था। एक और एग्जांपल से इसे समझते हैं। Pandit Nehru said to the people, Pandit Nehru ने बोला, एड्रेसिंग, वही सेम हमने addressing the people, addressing the people, object है ना, पहले मी था, अब यहाँ पे क्या है? The people, तो हमने the people लगाया। एज क्या एड्रेस किया उसने? फ्रेंड्स, तो हमने फ्रेंड्स लगा दिया। वहाँ जेंटलमैन था, ठीक है, यहाँ पे फ्रेंड्स हो गया। तो addressing the people as friends, Pandit Nehru said that, ठीक है, इतना लिख दिया हमने। उसके बाद आई किसके लिए आया है? पहले हेयर को चेंज कीजिएगा देयर में, देयर कर दिया हमने। आई किसके लिए आया है? पंडित नेहरू के लिए, तो ही हो गया। Thank को हमने क्या कर दिया? थैंक्ड। और यू किसके लिए आया है? पीपल के लिए। पीपल क्या है? प्लूरल। प्लूरल में क्या आ जाएगा? देम, यानी ये दे है, दे के लिए हमने ऑब्जेक्टिव केस लिया तो देम हो जाएगा, तो ही थैंक्ड देम ऑल, ठीक है। एक दूसरा तरीका वही सेम आप कर सकते हैं। चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं। नेक्स्ट में क्या है? नेक्स्ट है कि कुछ ऐसे वर्ड्स जैसे कि okay, well, you see, oh etcetera हम यूज करते हैं। तो ये जो वर्ड्स होते हैं ये स्पीच पे कोई इफेक्ट नहीं डालते हैं, मीनिंग में कोई चेंज नहीं आता है इसमें। तो she said well Pankaj you have done this work well, जैसे हम एक पॉज लेके बोलते हैं अच्छा तुमने ये काम कर लिया है, you have done this work. बाकी चेंजेस तो हमने सेम करनी है। इसको हमने क्या, इसको जो भी ये वर्ड्स हैं इनको हमने ड्रॉप कर देना है, ठीक है, छोड़ देना है, लीव देम। अब यहाँ पे क्या है, यहाँ पे Pankaj, she said to Pankaj है ना, तो अब इसको हमने क्या करना है, शी टोल्ड पंकज दैट, बाकी सेम चेंज हो जाएगा, you change इसके अकॉर्डिंग होगा क्योंकि अभी ये ऑब्जेक्ट है हमारा, ठीक है। और हमने यहाँ पे क्या किया, ही हैव हैव चेंज हो जाएगा हैड में, डन डन रहेगा, दिस चेंज हो जाएगा दैट में, ठीक है, क्लियर है आपको। ओके रोहित सेम है, इसको हमें छोड़ना है, बट यहाँ पे क्या डिफरेंस है कि ये जो है आपकी रिपोर्टिंग वर्ब ये बाद में आई है, है ना, बट कोई फर्क नहीं पड़ता। शी सैड किससे कहा, रोहित से, शी सैड टू रोहित, इसको आप यहाँ पे ऐसे मान लीजिएगा। रोहित से कहा, क्या कहा, I will definitely inform you. तो ये आई किसके लिए आया है, शी के लिए आया है, तो आई क्या हो जाएगा यहाँ पे, शी हो जाएगा। ओके को ड्रॉप करना है, ठीक है। विल किसमें चेंज हो जाएगा, वुड में।
definitely inform you किसके लिए आया है? रोहित के लिए, यानी second person change according to object. तो रोहित क्या है? रोहित है ही, ही का ऑब्जेक्टिव केस हो जाएगा हिम। तो यहाँ पे क्या बन जाएगा? दैट अपने कनेक्टर यहाँ पे लगा देंगे। तो अब यहाँ पे आ जाएगा Rohit, she told Rohit that she would definitely inform him. ठीक है, क्लियर है। बट ये ये, ये जो वर्ड्स होते हैं ना, ये इफेक्ट नहीं डालते हैं इन पर, इसलिए इनको ड्रॉप कर देना है। इसको हमने यहाँ पे सी सेट टू रोहित लिख लिया और अब हमारे लिए इजी हो गया है बनाना। I hope आपको ये क्लियर हो गई होगी। जो vocative वर्ड्स होते हैं इन्हें हम, हमने क्या देखा, हमने देखा कि अगर हमारे पास इस तरह से गिवन है, ये ओके को हटा दीजिए, अगर यहाँ पे कोई नाम कहकर गिवन है जैसे हमने सरला का किया तो उसको ऑब्जेक्ट मान लीजिए। एड्रेसिंग वर्ड जैसे ब्रदर सिस्टर या फिर जैसे जेंटलमैन दिया हुआ है, जैसे इस तरह से कोई वर्ड दिया है तो आप उनको दो तरीके से बना सकते हैं। और एक हमने ये देखा कि भी इस तरीके से भी हमारे पास ओके और ओ वेल इस तरह के वर्ड होने ड्रॉप कर देना है। वीडियो पसंद आ रही है तो लाइक शेयर कर लीजिएगा। नेक्स्ट पार्ट जो है वो आपका जल्दी आ जाएगा और वीडियो कैसी लगी है कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। Thanks for watching.